काल माक्स को जिवनी सन अठार सहे पचास को गर्मी मा येवता मानीश ब्रिटिश म्यूजियम मा मोठा मोठा किताब र कापी मा जुके रबस्ते आक कर्षक ब्यक्तित्तो हुनुक साथ है काम गर्दा उनको अनुहार मा गंबिरता जायको हुन्ते हो गरिवार्शंग रमाउनेगर थे यहां धेरी गरिवी को जीवन थियो कहिले खाई खाने कुरा जुटाउनका लागी घर को सामान समेथ बेचनु पर थियो तरब पतनी बच्चा को प्रेम मा यो जीवन को कठोरता थेचिन थियो रहोनी अदेन र लेखन को कारिया नियमीत जसली दिंद्रात मेहनत गरेर प्रेटीश म्यूजियम बाट जम्मा गरेको सामाग्रीर आपनो अनुभव को आधार मा जे लेहे काचन तेशको प्रभाव आज संसार्भरी का राजनिती मा प्रत्यक्चर अप्रत्यक्चरूप मा परी रहेको छा देखी रहेको छा काल माक्स को जन्मा 518-88 मा पर्सीमी जर्मनी को राइन लेंडिशती तीर नामक नगर मा एक यहुदी परिवार मा भयेको धियो तरमाक्स जब चबर्स गा थिये तब उनका पिताले यहुदी धर्म त्यागेर इसाई धर्म अपनाये का धिये माक्समा धर्मर जातिको प्रभाब बिल्कुले परेना उनको शिक्षा सन 830 देखी सन 825 सम्म तीर जिमने जियम इसकुल मा भयो इसकुल को अंतिम परिक्षा का लागी जुन निवन्द उनिहरूले रोजे का थिये तेसको शिर्षक्तियो पेशा चुन्ने सम्बन्नमा एक तरूल को विचार। यो निवन्दबाट था होंचा कि उनले जिवन को शुरु आक्मानाई मानवताको त्याक पुनस्यवा गर्नुलाई आपनो जिवन को सार्थकता थाने का धिये। पड़ाई इसकोल सकिये पची बाबुको सल्लाहा मा काल माक्स बोन विश्यो विध्यालाई मा कानुन पर्णा का लागी भर्ना भए र अरक बर्ष बरलीन विश्यो विध्यालाई मा गए। एस बीश मा ट्रीर का सामन्त लुडविंग भान वेस्ट फालन की छोरी जेनी संग माक्स को प्रेम भयो। जेनी संग उनको बालेकाल देखिने मित्र ता थियो। धेरेई आनकाने पची जेनी का पिताले माक्स लाई जेनी को भावी पती सुईकार गरे। यो प्रेम को प्रभाव मा माक्स ले धेरे कविता लेखे र जेनी लाई पठाए। सन 1841 मा उनका धुई कविता बरलीन को अथे नियम नामक समचार पत्र मा प्रकाशित भाय का थिये। माक्स ले आपनो विद्यार्थी जीवन मा नहीं हेगेल का किर्टी हरुगो अध्यान गर्न सोग गरे का थिये। र हेगेल बादी हरुशां को संपर्क बनी इस्तापी द्भाय को थियो। जेना विश्यो विद्याले मा उनले योका निवन्द प्रस्थूत गरे का थिये। धर्मर अंद विश्वार्ष को बिर्द्ध ती प्राचिन योनानी दार्षनिक को सहास्पोन संगर्ष को सराहाना गरे। यो निवन्दमा माक्स लाई एप्रिल अठार्श एच्यालिश मा दर्षन सास्त्रमा डाक्टरेट को डिगरी मिल्य। आपनो प्रगतिशिल विचार को कारण माक्स इच्छा भायर पनी प्रश्याको कुने विश्व विद्यालायमा प्रफेसर बनना सके नन। किनकी प्रश्याको विश्व विद्यालेमा आलोचनात्मक प्रगतिशिल विचार धाराक लागी उनी इस्तान धियेना। ए तरुन हेगलबादी हरुका राइनिस जाइटुम नामक समचार पत्रमा माक्स लेलेखना सुरु गरे। केही मैना पची नहीं उनी तेसको समपादक बने। केही मैना पत्रमा आलोचनात्मक प्रगतिशिल विचार पत्रमा माक्स लेलेखना समपादक बने। कलपना बादी समास्येवी हरुको रचना को अध्येन गरे। एसले उनको विचारधारा भाग बादी र क्रामतिकारी जनबादी बाठक बदली एर भुतिक बादी र साम्य बादी बने। माक्स र अर्नाल्ड रुगेल ले मिले र फेब्रुबरी अठार्शे चवालिस मां पेरिस बाठ डायस भांजो जीशे जोहर बुखर नामक पत्रिका निगाले। तर दुवे मां मध्भेद भाय का कारण एसको केबल एक अंगमात्र निश्कियो। अगस्ट मां फ्रांस मां माक्स र फ्रेडरिक अंगेल्स को अईकिहासिक भेड़ भायो। जस्मा उनी हरुले एक अर्काको बिचार लाई बिल्कुले सम्मान दिये। एस बची माक्स रा एंगेल्स को बिच्मा ते रचनात्मक सहयोग शुरूबायो। जस्को एक इहांसमा और कोकुने उदहारन पाई दे। माक्स बंदा दुई बर्स कांचा एंगेल्स एक जर्मन कपार्ष उत्पादक का छोरा थिये रसान उमेर मानाई क्रांतिकारी विचार मा विश्वास गर्न लागी का थिये। उनी केई छन आपनो बाभुको फंमा इंगलेंड साखा मेंचेस्टर मा बसे। तेहीं उनको परिचै रोबाट ओबन रा चाटिश नेता हरु संग भायो। माक्स नगा उनको पहिलो भेट सन अठार से 22 मा भायको धियो। जब उनी राइनिस जाइटूं का संपादक थिये। तर उनी हरुमा असली मित्रता सन अठार से 244 मा पेरिश को भेट पजी शुरू भायो। एसाई बर्षा उनी हरु दुबाई मिले रा भूतो बाउर रा उनके विचार का अरुके नया हेगेल बादी हरु को भिर्द्ध युटा रचना गरे। एउटे उदेश्य प्राप्ति गर्णक लागी दुबाई को प्रयत्न को ये शुरू आथ्यो। एंगेल्स को रूपमा माक्स को एउटा संचा साथी, सिश्य, सहयोगी, प्रचारक र सबी भंदा महत्तो पुण यो हो की एउटा साध्नन मिल्यू। 1845 को बसंत मां एंगेल्स रा माक्स ले ब्रसेल्स मां फेरी भेट गरे। एश्यी पर्षको गर्विमां उनी इंग्लैंड गए। त्याहां एंगेल्स ले उनलाई केई समय अगाडी पने को जर्मन वर्कर्स एजुकेशनल यूनियन को प्रबर्दक संग भेटाए। ब्रसेल्स फर्केर आय पची माक्स ले तेस्ते यूटा संस्ता जर्मन वर्किंग मेंस एशुशियेशन इस्तबना गरे। जसको उदेश्य साम्य बाद को सिद्धान्त को अध्येन र प्रचार गर्नो धिय। एस पची बिविन्न देश का साम्य बादी हरुलाई जम्मा गर्नका लागी उनले कमिनुस्ट करेस्पोंडेंच कमिटी स्ताफिद गरे। पेरिस मा यूटा संस्ता बनाउनका लागी एंगेर्स लाए पठाईय। सन अठारसाई सर्चालिस्ट मा ब्रसेल्स, पेरिस र लंडन का संस्ता हरुको लंडन मा यूटा कन्फरेंस भयो। जसको परिणाम सोरुप अंतरास्ट्य कमिनुस्ट लीग बनियो। यो लीग को लागी माक्स रा इंगेर्स ले प्रसिद्ध कमिनुस्ट गोष्णापत्र प्रकासित गरे। गोष्णापत्र बाइगानिक साम्यबाद को कारेकम संग संबंदित दस्ता भेज हो। एसमा पहिलो पटक सर्वहारा को क्रांतिकारी सिद्धान्त को योटा संक्षिप्त रर सरल ब्याख्या गरिये गोध्यो। एसमा यो बताईएको थ्यो कि सर्वहारा क्रांती रर सर्वहारा बर्ग को राजनेतिक सासन को इस्तापना का फल्सरुप पुजी बात को अंत्य रा तेशको इस्तान मायोटा नया बर्ग हिन समाज को इस्तापना अईतिहांसिक रूपली अनिवारिया छो घोशना पत्र इस सब्द संगई समाप्त होंच साम्यबादी क्रांति को डरले सासक बर्ग लाई काम न देव सर्वहारा अर्षंग आफुले गुमाउनको लागी आफुले जन्जीर शिवाई अरुकेही छाई न जितनका लागी अगाडी संसार्ष दुनिया छ दुनिया का मज़्दू धरू एक हाऊ भेप्रुबरी अठार सै अर्चालिस मा भुषना पत्रको प्रकासन को समय नई फ्रांस मा राज्य क्रांति भयो तेसको गुंजन यूरोप का अन्य देश मा बनी सुनियो बेल्जियम सर्खार ले क्रांति को पर्दो प्रभाब देखेर माक्स ले कहाँ बाट जाने आदेश दियो माक्स पहला पेरीश तेस पची जर्मनी गए एप्रिल मा उनी कोलोर मा कमिनुस्ट पाठी को प्रमुक पत्र नियो राइनिस जाइटूं का समपादक बने तर क्रांति असपल भाईशा की गुथियो एक पर्ष पची माक्स ले एक पटक फेरी जर्मनी बाट भागनु पर्यो उनलाई पेरिश पनी छोडनु पर्यो अंत्यमा उनी इंग्लेंड गए लंडन मा कयों उपर्ष समा उनको परिवार कणा गरीबी संग जुदी रहो यो बेला माक्स संग न पईशा थियो न कमाईगो कुने शाधन पालनका लागी सारा परिवार थियो एक पटक्तल भाडा तिर्ना नसके उकारन उनलाई घरबाट निकालियो घर मारिकले उनका भाणा कुना हारू घरबाट बाई रागन मा भेंकिती गरीबी संग बिरामीपनी आयो रवणले आफना तीन बच्चा हारू गुमाउनु भायो साथे उनी पनी रोगी भाय एंगेल्स को सहयोगले माक्स जिबीत राय एंगेल्स मेंचेस्टर को योटा कार्यलायमा कामगर्न थाले माक्स रा उनको परिवार को आर्थिक भार धेरे हज सम्मा उनले आफुले जिम्मा लिये गा थी सन अठार साए एकाउन नमा माक्स लाई नियू यर्क टिबियू उनको लागी लेख लेख न भने अमेरिकी ग्रिह युद्ध आधिको सम्मंद मा लेखे यो लेख मा युटा भावना थियो प्रतेक प्रगति शिल्कुरांतिकारी संगर्ष को समर्थन गरियोस र प्रतेक जनवादी जन आंदोलन को सहायता गरियोस माक्स राजनिती घटना पत्रकारिता र आपनो बिरोदी संगा जुदी राए जसको उनको सिद्धान तसंगा मद्वेथियू त्यो सब उनले छोडे एक बिरोदी को प्रभावबाट बंचन को लागे माक्स ले कमिनिस्ट लिग को मुख्या कारे लाए कोलोन मा बदले एसको परिणाम सोरूप लिग सक्यो माक्स कुनई प्रतियोगी सहन गर्न सक्दै न थे इस्टबई समस्या भायरपनी माक्स ले अर्थशास्त्र सम्मन्दी आपनो खोज जारी राखे अर्थशास्त्र को समिक्षा को एउता पर्यत्न को पहिलो संसकरन अर्थार सय उन्साठ निश्कियो एस मा उनले बताये कि कुनेपनी कुरा को मुल्य तो चीज बनाउनामा या उत्पन गर्नामा खर्च गर्ये को परिश्टमली तोक्छा एस पची उन्ही हरूली आपनो प्रशित्त पुष्टक क्यापिटल को रचना गरे एसको रचना उनले भहिंकर कथिन पुजी मां माक्स ले अतरिक्त मुल्य को सिदान्त अपनायका अतरिक्त मुल्य सर्पलस भैलिव। पुजी मां माक्स ले अतरिक्त मुल्य हो। पुजी मां अंतराष्ट्य वर्किंग मेंस एसोशियेशन पहिरो अंतराष्ट्य इस्तर मां इस्ताफिर भैलिव। छिट्टेई माक्स तेसको करताय धरता बने। फ्रांस रप्रशियाको युद्ध को कारण यूरोक मा विवाहजन आउनाले यूर्शनस्ताले धेरेई पकर जमायो। तरपची एस संस्ताको सदस्यमाने मध्भेद उत्तपन्न भायो। माक्स रबाकु नीनमा एति धेरे बिरोध बढ़यो की माक्स ले अठार्शे भहत्तरमा जनरल कोंसील को मुख्यकार्य ले नियूर्क मा बदली। इसको परिवर्तन संगई पहिलो अंतरास्तियता समाप्त भायो। माक्स अजई पुजी को अरको खंड मालजी रहे का थिये। तरप उनको आर्थिक 10-6 सुद्रे को थियो। शन अठार्शे उनान सत्तरीमा एंगिल्स ब्यापारबाटा अबकास भहे राउन्डे माक्स लाइप 350 पुण प्रति बर्षत दिये। तरप विस्तारे विस्तारे गरिबी र विरामीले उन लाई घेर्यो। उनको काममा बाधा परन थाल्यो। कईयों बर्ष सम्मा क्यांसर बाडर पिरित भहेर अठार्शे एकार्शी मां माक्स की पत्नी मरिन। तव माक्स आफई पनी फ्लूरिशी को शिकार भही सके का थिये। के इस समय पची माक्स ठीकत भहे तरव उनको अंत्य नजीक आई रहे गो जियो। चौद मार्श अठारशे तिराशी मा लज़नमाँ उनको त्रहा भहाशं भयो। सत्र मार्श अठारशे तिराशी मा उनको लास्ष लज़नन beltतों को पांजना मात्र उनको मृत्तु मां सहवागी भायगा थिये, उनको फनेरल मां सहवागी भायगा थिये, तर तिनेई माक्स को सानो पुस्तक, 26 बेच को सानो कमिनिस्ट मेनु फेस्टो ले आज संसार भरी आफन सक्ति देखाई रहेको छा, एउटा पुस्तक, एउटा लिखु